आदाब, नमस्कार, मैं आपका अमजद खान एक बार फिर हाजिर हूँ प्रोग्राम कहानी मेवात के लेकर। एक बार क्या होता है कि चार मेव दिल्ली जाते हैं। उनके पास एक घोड़ा था। जब दिल्ली पहुंच गए तो उनको रात हो गई, तो उन्होंने सुत्तर और सल्लूक के साथ एक मशवरा किया कि भाई रात में चार पहर बांटते हैं, तीन सो सोएंगे और एक रखवाली करेगा। तो इस तरह चार हिस्सों में उन्होंने बांट लिया। तीन लोगों का हिस्सा पूरा हो गया। जब रात, रात का आखिरी पहर चल रहा था तो जो लास्ट वाला जो पहरेदार था उसकी आंखें लग गई। आंखें लग गई तो वहाँ से कोई घोड़ा ले गया। सुबह जब उनकी आंख खुली तो वहाँ देखा कि घोड़ा नहीं है। चारों लोगों की आंख खुली, उन्होंने जब घोड़ा देखा तो उन्होंने आपस में झगड़ा नहीं किया, क्योंकि वो चारों दोस्त थे और चारों को एक ही मानना था अगर सुत्तर और सल्लूक के साथ कोई काम किया जाए तो वो आसान हो जाता है। तो उन्होंने मशवरा किया है क्या घोड़ा तो चोरी हो गया, पता कैसे लगे। उन्होंने झगड़ा नहीं किया, तो उनकी जो निगाह थी वो पैरों पर पड़ी जो उसको ले गया था। तो उसमें से एक बोला, बड़ी जो घोड़ा है लेगो या जूती है एड़ीदार। सुत्तर सल्लूक की बात सुनो उनकी अब, या कि जूती है एड़ीदार, तो दूसरा अनुमान लगा रहा भाई जूती एड़ीदार तो या कि सिलवार है घुमावदार। तीसरो बोलो भाई जूती जूती एड़ीदार सिलवार घुमावदार तो या फेंटो है तुर्रेदार। तो चौथो बोलो भाई जूती एड़ीदार सिलवाव घुमादार फेंटो तुर्रेदार तो यू जरूर है बादशाह को पहरेदार। घोड़ो कहीं ना गए बादशाह के पास है, हूँ चलो। बादशाह अकबर को टाइम हो तो बादशाह अकबर के पास वहाँ पहुँचे। बादशाह से कही भाई अर्जी लगाई भाई हमारा घोड़ा दे दो। बादशाह ने कही भाई तुम ऐसे कैसा आरोप लगा रहे, तुमने कोई देखा है? नुक ना देखो ना, हम तो अपना सुत्तर सलूक से बता रहे हैं। सुत्तर सलूक से बता रहे हैं? नुक हाँ, क्या होता है सुत्तर सलूक? नुक सुत्तर सलूक ही रहे अगर या सो कोई भी काम है वो काबू में आ जाए। तो बादशाह ने सोची यार ये अच्छा मी वहाँ सुतर सलूक सु कैसे काबू में आ जाए, इन्हें परख के दे दूं। तो बादशाह ने परख के वो देखा तो एक रुमाल में अनार लायो, अनार फल होता है उसको लायो और वहां बीच में रख दूं, बताओ भाई ये क्या है। जब पहला कह रहा है पहला में बड़ी चीज है गोलदार, तो दूसरा दोस्त बड़ी चीज है गोलदार है तो यू है फलदार। तीसरा बोलो चीज है गोलदार यू है फलदार तो यू है दानेदार। तो चौथो बोलो चीज है गोलदार और यू है फलदार और यू है दानेदार तो बादशाह यू है जरूर अनार। तो उन्हें बता दी बादशाह भौचक को हुयो। उनसे पूछी भाई तुम कैसे भाई अगर सुत्तर सल्लूक आपस में भाई में हुए तो कोई भी काम बड़ो ना हुए। तो ये उस समय के मेव थे जो सारे काम है सुत्तर और सल्लूक के साथ करे हैं। खैर आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।